कालू, तुम अभी तो ये नशे घर में कर लेते हो, लेकिन हाँ मैं तुम्हें एक बात बता दूं, जब हमारे बच्चे हो जाएंगे तो मैं तुम्हें घर में नशे नहीं करने दूंगी। तुम जो हर वक्त घर में सिगरेट बीड़ी पीते रहते हो, ये हमारे घर में नहीं चलेगा।
हाँ हाँ ठीक है भाई, ठीक है। अभी कौन सा हमारे बच्चे हो रहे हैं जो तुम मुझे अभी से ही सुनाई जा रही हो। मैं तो भाई अपनी बीड़ी और सिगरेट पीता ही रहूंगा, मुझे इसका नशा है।
नहीं कालू, मुझे पता है, बस अब मैं कुछ दिनों में अंडे देने वाली हूँ, फिर देखना जब हमारे अंडों से बच्चे निकलेंगे तो फिर मैं तुम्हें इस घर में कुछ भी नहीं करने दूंगी ये सब।
हाँ हाँ ठीक है ठीक है, जब की जब देखी जाएगी, पर अभी तो मैं खूब मजे करूंगा इस घर में।
Kalu kauwa सिगरेट के नशे का आदी था। वे हर वक्त घर में बस सिगरेट पीता रहता था। प्रिया कौवी इसकी ये हरकत बिल्कुल भी पसंद नहीं करती थी, लेकिन Kalu kauwa प्रिया कौवी की जरा भी नहीं सुनता था। अब आज जंगल में रात हो जाती है। Kalu kauwa और प्रिया कौवी अपने घर में सो जाते हैं। अगले दिन जब Kalu kauwa और प्रिया कौवी उठकर देखते हैं तो प्रिया कौवी ने अपने घोंसले में एक अंडा दिया होता है। प्रिया कौवी अपने अंडे को देखकर काफी ज्यादा खुश होती है।
अरे बाप रे बाप, इस प्रिया कौवी ने ये अंडा क्यों दे दिया है? अब इस अंडे से कुछ दिनों में बच्चा निकल जाएगा, फिर ये प्रिया कौवी मुझे इस घर में सिगरेट पीने नहीं देगी। ये तो मेरे लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। अगर बाहर सिगरेट पीता हूँ तो आते जाते पक्षी मुझे बातें सुनाते हैं।
देखो कालू, अब मैंने अंडा दे दिया है, कुछ दिनों में इसमें से बच्चा निकल जाएगा, फिर मैं तुम्हें इस घर में सिगरेट बिल्कुल भी नहीं पीने दूंगी, इसीलिए तुम अपना कोई ना कोई बंदोबस्त कर लो अभी।
हाँ हाँ ठीक है ठीक है, ज्यादा मुझ पर चिल्लाया मत करो, मैं कर लूंगा अपना कोई ना कोई बंदोबस्त बाहर।
फिर अब ऐसा कहकर Kalu kauwa अपने घर से बाहर चला जाता है।
ये प्रिया कौवी ने तो मेरे लिए एक नई मुसीबत खड़ी कर दी है। अब अगर मैं बाहर सिगरेट पीऊंगा तो आते जाते पक्षी तो मुझे यही कहेंगे कि यहाँ पर सिगरेट मत पियो, तुम्हें देखकर हमारे बच्चे बिगड़ जाएंगे। तो फिर मैं आखिर क्या करूं? एक तो मैं अकेला ही इस जंगल में सिगरेट पीता हूँ, अगर मेरे साथ कोई और पक्षी भी होता तो फिर कोई पक्षी मेरी तरफ आंख उठाकर नहीं देखता।
यही सोचते सोचते Kalu kauwa सिगरेट पीने लग जाता है। कालू कौवे को सिगरेट पीता देख वहां पर मानो चिड़ा आ जाता है।
अरे आओ आओ मानो चिड़े, तुम आज मेरे पास कैसे आ गए हो? वैसे तो मुझे इस जंगल में सब चरसी चरसी कहते हैं, कोई भी मेरे पास नहीं आता है, तुम भला मेरे पास कैसे आ गए आज?
अरे वो कालू कौवे, मुझे ना तुम्हारी ये सिगरेट की खुशबू बहुत ज्यादा अच्छी लगती है, क्या मैं इस सिगरेट को पी सकता हूँ? मुझे भी इस सिगरेट को पीना है।
अरे हाँ हाँ क्यों नहीं भाई, मैं तो खुद यही चाहता था कि मेरे साथ कोई पक्षी हो जो मिलकर सिगरेट पिए मेरे साथ। तुम पीकर देखो, बहुत मजा आएगा इस सिगरेट को पीने में।
फिर अब कालू कौवे की बातों में आकर मानो चिड़ा भी सिगरेट पी लेता है। अब सिगरेट का नशा मानो चिड़े को भी चढ़ने लगता है।
अरे वाह भाई वाह कालू कौवे, ये सिगरेट तो वाकई कमाल की है। इसे पीकर तो मेरे सर में एक अलग सा ही मजा आ रहा है। काश मैं पहले ही तुम्हारे पास आ जाता और मैं पहले से ही सिगरेट पीता। लेकिन हाँ कालू कौवे, अब तो मैं रोजाना तुम्हारे साथ बैठकर सिगरेट पिया करूंगा।
हाँ हाँ भाई मानो चिड़े, क्यों नहीं, मैं तो चाहता था कि कोई हो मेरे साथ जो सिगरेट पिए। अब हम दोनों रोजाना मिलकर एक साथ सिगरेट पिया करेंगे।
फिर अब कालू कौवे की वजह से मानो चिड़े को भी सिगरेट का नशा लग जाता है। कालू कौवे के साथ साथ अब रोजाना मानो चिड़ा भी सिगरेट पीने लगता है।
अरे मैंने तो सोचा था अगर मैं कालू को घर से बाहर निकलकर सिगरेट पीने का बोलूंगी तो कालू सिगरेट पीना बंद कर देगा, लेकिन कालू तो अभी भी रोजाना सिगरेट पी रहा है, बल्कि बाहर जाने के बाद तो कालू और भी ज्यादा सिगरेट पीने लग गया है। लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा आखिर अकेला ये कालू कैसे इतनी सिगरेट पी जाता है। मैं एक काम करती हूँ, आज कालू के पीछे जाकर देखूंगी कि कालू आखिर कहाँ पर जाकर इतनी सिगरेट पी रहा है।
अब ऐसा सोचकर प्रिया कौवी सो जाती है। अगले दिन सुबह होते ही जैसे ही Kalu kauwa सिगरेट पीने के लिए घर से बाहर जाता है तो प्रिया कौवी भी उसके पीछे पीछे चली जाती है। अब प्रिया कौवी मानो चिड़े और कालू कौवे को एक दरख्त के पीछे छुपकर सिगरेट पीता हुआ देखती है।
अरे बाप रे बाप, इस कालू कौवे ने तो बेचारे मानो चिड़े को भी सिगरेट का नशा लगा दिया है। तभी तो मैं बोलूं कालू का बाहर सिगरेट पीने में दिल क्यों लग रहा है। कालू के साथ एक और पक्षी भी है, जब भी तो उसका दिल लग रहा है। अगर मैं इन्हें इसी तरह से छोड़ दूंगी तो ये तो दिन ब दिन और भी ज्यादा सिगरेट पीने लग जाएंगे। मैं एक काम करती हूँ, इस बारे में मीनू चिड़िया से बात करती हूँ। मीनू चिड़िया ही अपने पति को समझाएगी, तभी वो सिगरेट पीना छोड़ेगा। और अगर मानो चिड़ा सिगरेट पीना छोड़ देगा तो फिर कालू के साथ कोई भी सिगरेट पीने के लिए नहीं होगा, फिर तो कालू भी सिगरेट छोड़ ही देगा।
फिर अब यही सोचकर प्रिया कौवी मीनू चिड़िया के घर पर चली जाती है।
अरे मीनू चिड़िया, मीनू चिड़िया, तुम्हें पता है कि तुम्हारा पति मानो चिड़ा क्या करता फिर रहा है बाहर? नहीं प्रिया कौवी, मुझे तो नहीं पता कि मानो चिड़ा क्या कर रहा है बाहर, तुम ही बता दो अगर तुम देख कर आ रही हो तो। अरे भाई, मैं अभी अभी अपनी आंखों से देख कर आ रही हूँ। मेरे पति कालू को तो तुम्हें पता ही है सिगरेट पीने की आदत है, उसने तुम्हारे पति मानो चिड़े को भी अपने साथ सिगरेट के नशे पर लगा दिया है। अब वो दोनों रोजाना मिलकर सिगरेट पीते हैं एक साथ। अच्छा ऐसी बात है, तभी तो मैं बोलूं रोजाना मानो चिड़े ने बाहर जाना ज्यादा शुरू कर दिया है। इसका मतलब मानो चिड़ा जब भी बाहर जाता है वो कालू कौवे के साथ जाकर सिगरेट पीता है। हाँ मीनू चिड़िया, यही सच है। अब जैसे ही तुम्हारा पति घर पर आए तो तुम उसे समझाओ कि वे सिगरेट ना पिए। हाँ हाँ प्रिया कौवी, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। अब मानो चिड़ा जब घर पर आएगा तो मैं उसे समझाऊंगी इस बारे में।
बस फिर अब प्रिया कौवी मीनू चिड़िया को सारी बात बताकर वापस चली जाती है। अब थोड़ी ही देर बाद जैसे ही मानो चिड़ा घर पर आता है तो मीनू चिड़िया उसे रोक लेती है और कहने लगती है,
मानो चिड़े, तुम कहाँ से आ रहे हो? जल्दी बताओ मुझे। अरे भाई क्या मतलब कहाँ से आ रहा हूँ? तुम्हें बताकर तो गया था कि मैं अपने दोस्तों से मिलने गया था, फिर तुम क्यों सवाल कर रही हो मुझसे? मानो चिड़े झूठ मत बोलो, मुझे सब पता चल गया है। तुम अपने दोस्तों से मिलने नहीं गए थे, बल्कि तुम तो कालू कौवे के साथ बैठकर सिगरेट पीने गए थे। मुझे प्रिया कौवी ने सब कुछ बता दिया है। चलो अच्छी बात है, तुम्हें पता लग गया। मैं वैसे भी तुम्हें बताने ही वाला था। ये जो सिगरेट है इसका नशा बहुत अच्छा है, तुम भी एक बार पीकर देखोगी तो तुम्हें भी बहुत ज्यादा मजा आएगा। अगर तुम सिगरेट पियोगी तो फिर तो मैं तुम्हारे साथ घर में बैठकर ही सिगरेट पीऊंगा। हम दोनों सिगरेट पियेंगे, बहुत मजा आएगा। अरे मानो चिड़े, ये तुम क्या बोले जा रहे हो? तुम्हें पता नहीं है कि सिगरेट पीने से हम पक्षियों की तबीयत काफी ज्यादा खराब हो जाती है और उल्लू वैद्य जी के पास तो कितने सारे ऐसे पक्षी आते हैं जिनकी सिगरेट पीने की वजह से मौत हो जाती है। उल्लू वैद्य जी भी उन्हें नहीं बचा पाते हैं। ये सब जानने के बाद भी तुम सिगरेट क्यों पी रहे हो? अरे क्योंकि मीनू चिड़िया, सिगरेट में नशा ही ऐसा है, तुम्हें नहीं पीनी तो नहीं पियो सिगरेट। मैं तो रोजाना ही कालू कौवे के साथ मिलकर सिगरेट पीऊंगा।
बस फिर अब मानो चिड़ा मीनू चिड़िया की एक बात भी नहीं सुनता और फिर वे दोनों अपने घर में सो जाते हैं। अगले दिन सुबह होते ही प्रिया कौवी के अंडे से एक कौवा निकलता है। प्रिया कौवी उसका नाम राजू कौवा रख देती है।
कालू देखो, अब तो हमारा बच्चा भी हो गया है, अब तो कम से कम तुम सिगरेट पीना छोड़ दो। अब जब ये राजू कौवा बड़ा होगा तो फिर तो ये तुम्हें देखकर सिगरेट पीना शुरू कर देगा, इसीलिए तुम सिगरेट पीना छोड़ दो।
नहीं नहीं भाई प्रिया कौवी, तुम मुझसे चाहे कुछ भी कह दो, पर मैं सिगरेट तो नहीं छोड़ने वाला हूँ। सिगरेट मेरा पहला प्यार है।
फिर अब आज भी कालू कौवा सिगरेट पीने के लिए चला जाता है। अब आज मानो चिड़ा और कालू कौवा एक साथ मिलकर सिगरेट पी रहे होते हैं। तभी अचानक से ही कालू कौवे की तबीयत खराब होने लग जाती है।
अरे अरे मुझे क्या हो रहा है? मानो चिड़े, जल्दी से मुझे उल्लू वैद्य जी के पास ले जाओ और प्रिया कौवी और राजू कौवे को भी मेरा बता दो। मुझे नहीं लगता कि मैं अब जी पाऊंगा। मानो चिड़े जल्दी करो, मुझे उल्लू वैद्य जी के पास ले जाओ।
हाँ हाँ ठीक है ठीक है कालू कौवे, मैं सब कुछ कर दूंगा, तुम ज्यादा परेशान मत हो।
बस फिर अब मानो चिड़ा जल्दी से प्रिया कौवी को बताकर कालू कौवे को लेकर उल्लू वैद्य जी के पास आ जाता है।
तुम सभी पक्षी जरा इंतजार करो, मैं कालू कौवे को बचाने की कोशिश कर सकता हूँ, लेकिन मुझे लगता नहीं है कि ये कालू कौवा बचेगा, क्योंकि ये बहुत ज्यादा सिगरेट पीता था और ज्यादा सिगरेट पीने वालों के साथ ऐसा ही होता है।
बस फिर अब उल्लू वैद्य जी कालू कौवे को बचाने की बहुत कोशिश करते हैं, लेकिन आखिरकार कालू कौवे की मृत्यु हो जाती है।
नहीं भाई नहीं पक्षियों, आप सब मुझे माफ कर दीजिए, मैंने कालू कौवे को बचाने की बहुत कोशिश की, लेकिन उसने बहुत ज्यादा सिगरेट पी ली थी, इसी वजह से अब वो नहीं बचा है।
अरे रे कालू, मैं तुम्हें बोलती रहती थी कि सिगरेट मत पियो, सिगरेट मत पियो, अब तुम्हारे सिवा तो हमारा कोई भी नहीं था, अब तुम चले गए हो, हम क्या करेंगे, मैं क्या करूंगी, मेरे पास तो दाने भी नहीं होते हैं, अब मैं राजू कौवे को कैसे पालूंगी। <laughs>
बस फिर अब मीनू चिड़िया प्रिया कौवी को संभालने लगती है। अब ये सब कुछ देखकर मानो चिड़े को एहसास हो जाता है कि वे भी सिगरेट पीकर बहुत गलत कर रहा है।
अरे मीनू चिड़िया, तुम भी मुझे माफ कर दो, मैंने देख लिया है कि कालू कौवे के साथ क्या हुआ है। मैं कालू कौवे की तरह नहीं मरना चाहता हूँ, इसीलिए मैं अब बिल्कुल भी सिगरेट नहीं पीऊंगा। समझो आज से ही मैंने सिगरेट छोड़ दी है।
बस फिर अब मानो चिड़ा तो सुधर जाता है, लेकिन प्रिया कौवी को कालू कौवे के सिगरेट पीने की सज़ा आज भी मिल रही होती है।
मीनू चिड़िया, हमारी शादी को कितना समय हो गया है, लेकिन अभी तक तुमने अंडे नहीं दिए हैं। हाँ मानो चिड़ी, मुझे तो रोजाना ऐसा ही लगता है कि मेरे अंडे हो जाएंगे, पर रोजाना ही मेरे अंडे नहीं होते हैं। अच्छा छोड़ो मीनू चिड़िया, तुम परेशान नहीं हो, देखना एक दिन हमारे अंडे हो ही जाएंगे।
मीनू चिड़िया और मानो चिड़ा थोड़े गरीब थे, उनके पास रहने को अपना घर भी नहीं था, इसी वजह से उनका बहुत मुश्किल से गुजारा होता था। आज जंगल में रात हो जाती है, मीनू चिड़िया और मानो चिड़ा अपने घोंसले में सो जाते हैं। अगले दिन सुबह मीनू चिड़िया जल्दी उठ जाती है और वे अपने घोंसले में देखकर परेशान हो जाती है कि उसने एक ही रात में इतने सारे अंडे दे दिए।
मानो चिड़े, ये देखो, कल हम बात कर रहे थे ना कि मेरे अंडे नहीं हो रहे हैं, और अब देखो एक रात में ही मैंने कितने सारे अंडे दे दिए हैं। हाँ मीनू चिड़िया, हम कल अंडों के बारे में बात कर रहे थे और आज देखो हमारे पास कितने सारे अंडे हैं। लेकिन मीनू चिड़िया, मुझे इन अंडों की चिंता हो रही है। देखो हम तो कितने गरीब हैं, हमारे पास रहने को घर भी नहीं है, हम इन अंडों को कहाँ पर रखेंगे? हाँ मानो चिड़े, मुझे भी इसी बात की चिंता हो रही है। खुली हवा में तो हमारे अंडे खराब भी हो सकते हैं, हमें कुछ भी करके अपना घर खरीदना होगा। पर मीनू चिड़िया, हमारे पास तो इतने दाने नहीं हैं कि हम अपना घर खरीद सकें, कुछ और ही करना होगा हमें इन अंडों को बचाने के लिए।
जंगल में Kalu kauwa मानो चिड़े का बहुत अच्छा दोस्त था, इसी वजह से मानो चिड़ा कालू कौवे के पास मदद मांगने चला जाता है।
हाँ भाई मानो मेरे दोस्त, क्या हुआ?
आज तुम काफी ज्यादा परेशान से लग रहे हो, अपनी परेशानी मुझे बता दिया करो।
अरे कालू कौवे, मैं आज बहुत ज्यादा परेशान हूँ। देखो, मीनू चिड़िया ने अंडे दे दिए हैं और खुली हवा में तो वे अंडे खराब भी हो सकते हैं। तुम्हें पता है मेरे पास इतने दाने नहीं है कि मैं घर खरीद सकूं, और अब मुझे और मीनू चिड़िया को एक घर चाहिए होगा, इसीलिए मैं तुमसे मदद मांगने आया हूँ।
अरे पर मेरे पास तो मेरा खुद का एक घर है, उसमें मैं अपनी पत्नी प्रिया कौवी के साथ रहता हूँ। मैं तुम्हारी क्या मदद कर सकता हूँ? लेकिन हाँ, एक उपाय है मेरे दिमाग में। तुम मीनू चिड़िया से कहो कि वे अपने पिताजी से कहकर एक घर मांग ले, उसके पिताजी मीनू चिड़िया की मजबूरी जरूर समझेंगे।
हाँ कालू कौवे, ये तो तुम बिल्कुल सही कह रहे हो। मीनू चिड़िया के पिताजी तो काफी ज्यादा अमीर हैं, वे हमारी जरूर मदद कर देंगे। मैं अभी जाकर इस बारे में मीनू चिड़िया से बात करता हूँ।
अब कालू कौवे के कहने पर मानो चिड़ा वापस अपने घर चला जाता है।
अरे भाई मीनू चिड़िया, देखो अब हमारे पास इतने दाने तो है नहीं कि हम नया घर खरीद सकें। अभी मैं अपने दोस्त कालू कौवे के पास से आया हूँ, उसने भी मुझे एक ही उपाय दिया है। उसने मुझे कहा है कि मैं तुमसे कहूँ तुम अपने पिताजी से एक घर मांग लो, वे हमारी मजबूरी जरूर समझेंगे। ठीक है फिर मानो चिड़े, मैं अपने पिताजी को कह दूंगी, वे हमें नया घर जरूर दिलवा देंगे।
फिर अब मीनू चिड़िया अपने पिताजी के पास आकर उनको सारी बात बता देती है।
ठीक है मीनू चिड़िया, तुम अभी अपने घोंसले की तरफ जाओ। तुम जब तक अपने घोंसले पर पहुंचोगी जब तक तुम्हारा नया घर भी वहां पहुंच जाएगा।
फिर अब जब तक मीनू चिड़िया अपने घोंसले के पास पहुंचती है तब तक उसका एक नया घर वहां पर आ गया होता है।
देखा मानो चिड़ी, मैंने कहा था ना मेरे पिताजी हमारी मदद जरूर करेंगे। देखो हमारा नया घर आ गया है, चलो अब हम अपने अंडे अपने घर में रख देते हैं।
बस फिर अब मीनू चिड़िया और मानो चिड़ा अपने नए घर में अंडे लेकर रहने चले जाते हैं। अब ऐसे ही कुछ दिन गुजर जाते हैं। फिर एक सुबह मीनू चिड़िया के अंडे से छोटे-छोटे से बच्चे निकलते हैं।
अरे मीनू चिड़िया, देखो तो जरा हमारे अंडों में से कितने सुंदर सुंदर से बच्चे निकले हैं। हाँ मानो चिड़े, सच में हमारे बच्चे बहुत ज्यादा सुंदर हैं। इन बच्चों को देखकर मैं तो बहुत ज्यादा खुश हूँ।
अभी तो मीनू चिड़िया और मानो चिड़ा काफी ज्यादा खुश होते हैं। कुछ दिनों बाद जब उनके बच्चे बड़े होने लगते हैं तो उनका गुजारा अब नहीं हो रहा होता। इसी वजह से ही मानो चिड़ा कालू कौवे के पास आ जाता है।
अरे कालू कौवे, मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूं। मेरा तो गुजारा बिल्कुल भी नहीं हो रहा है। ना जाने कहां से हमारे बच्चे हो गए हैं, इनके कारण तो अब हमारा गुजारा ही नहीं हो पा रहा है। मैं इतने दाने थोड़ी कमाता हूँ कि मैं इतने अच्छे से सारा कुछ कर सकूं।
अच्छा, अगर ऐसी बात है मानो चिड़े, तो फिर मेरे पास तो एक ही उपाय है। तुम एक काम करो, मीनू चिड़िया को छोड़ दो, फिर तुम्हें ना बच्चे पालने पड़ेंगे और ना मीनू चिड़िया का ध्यान रखना होगा।
लेकिन अभी जो मेरे पास इतना सुंदर सा घर है, अगर मैं मीनू चिड़िया को छोड़ दूंगा तो वो घर भी मेरे पास से चला जाएगा, क्योंकि तुम्हें तो पता ही है वे घर उसके पिता ने दिया था।
हाँ तो फिर तुम एक काम करो, तुम मीनू चिड़िया के पिताजी के पास जाकर उनको कहो कि वे मीनू चिड़िया का घर तुम्हारे नाम कर दें। अगर वे ऐसा नहीं करेंगे तो तुम उनकी बेटी को छोड़ दोगे। फिर देखना वे मीनू चिड़िया का घर तुम्हारे नाम कर देंगे। जब घर ही तुम्हारे नाम हो जाएगा तो फिर तुम मीनू चिड़िया को छोड़ देना।
अरे वाह भाई वाह कालू कौवे, तुम मेरे सच्चे दोस्त हो, तुम मेरे लिए हमेशा अच्छा सोचते हो। मैं अभी जाता हूँ मीनू चिड़िया के पिताजी के पास।
फिर अब मानो चिड़ा मीनू चिड़िया के पिताजी के पास चला जाता है।
हाँ भाई मानो चिड़े, तुम यहाँ पर कैसे आए हो? और अगर आए ही हो तो मीनू चिड़िया को भी साथ ले आते।
नहीं नहीं पिताजी, मैं यहाँ आपसे एक बहुत ज्यादा जरूरी बात करने के लिए आया हूँ। देखिए पिताजी, मैं आपकी बेटी को छोड़ दूंगा क्योंकि मेरे पास रहने के लिए घर भी नहीं है। आपकी बेटी हर वक्त मुझे ताने मारती रहती है कि मैं उसके घर में रहता हूँ, इसीलिए आप अपना घर मेरे नाम कर दें। अगर आप अपना घर मेरे नाम करेंगे तभी मैं उस मीनू चिड़िया के साथ रहूंगा, वरना मैं आपकी बेटी को छोड़ दूंगा।
अरे नहीं नहीं मानो चिड़े, तुम ऐसा बिल्कुल भी मत करना, मैं वे घर तुम्हारे नाम कर दूंगा, फिर मीनू चिड़िया तुम्हें कोई भी ताने नहीं देगी, लेकिन तुम मेरी बेटी को मत छोड़ना।
बस फिर अब मानो चिड़ा मीनू चिड़िया का घर अपने नाम करवा लेता है।
मीनू चिड़िया, बस अब बहुत हुआ, हमारे इतने सारे बच्चे हो गए हैं, इसके कारण मुझे बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है अब, इसीलिए मैं तुम्हें छोड़ रहा हूँ। अब तुम मेरे साथ नहीं रह सकती हो, मेरे घर से निकल जाओ। अरे मानो चिड़े, ये क्या बोल रहे हो तुम? तुम मुझे इस तरह से नहीं छोड़ सकते हो, तुम्हारे बगैर मैं क्या करूँगी? वो सब मुझे नहीं पता है, अब तुम बस इस घर से निकल जाओ क्योंकि तुम्हारे पिताजी ने ये घर मेरे नाम कर दिया है, अब तुम्हें ही इस घर से जाना होगा।
बस फिर अब मानो चिड़ा मीनू चिड़िया को उसके बच्चों के साथ अपने घर से बाहर निकाल देता है।
मानो चिड़े ने मेरे साथ बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया है, अब मुझे अपने बच्चों को लेकर अपने पिताजी के घर पर ही जाना होगा।
फिर अब मीनू चिड़िया अपने बच्चों को लेकर अपने पिताजी के घर पर चली जाती है।
हाँ भाई कालू कौवे, जैसा तुमने कहा था मैंने वैसा ही किया है। देखो घर भी मेरे नाम हो गया है और मैंने मीनू चिड़िया को भी उसके बच्चों के साथ अपने घर से निकाल दिया है। अब मैं बहुत ज्यादा सुकून में हूँ।
नहीं मानो चिड़े, मुझे नहीं लगता तुम सुकून में हो। मैं तो कहता हूँ तुम दूसरी शादी कर लो। अगर तुम दूसरी शादी करोगे तभी तो दूसरी चिड़िया तुम्हारा अच्छे से ध्यान रखेगी। मेरी नजर में एक चिड़िया है, मैं तुम्हारी उससे शादी करवा देता हूँ, वे तुम्हारा अच्छे से ख्याल रखा करेगी घर में।
अच्छा अगर ऐसी बात है कालू कौवे, तो तुम मेरी आज ही उस चिड़िया से शादी करवा दो, वे चिड़िया मेरा अच्छे से ध्यान रखेगी फिर।
फिर अब Kalu kauwa मानो चिड़े की शादी सोनी चिड़िया से करवा देता है। फिर आज रात जब मानो चिड़ा सो रहा होता है तो सोनी चिड़िया नए घर के कागज़ पर मानो चिड़े का अंगूठा लगा लेती है और फिर वे मानो चिड़े को छोड़कर रात में चली जाती है। अब अगले दिन सुबह होते ही Kalu kauwa और सोनी चिड़िया मानो चिड़े के नए घर पर आ जाते हैं।
चलो भाई मानो चिड़े, अब तुम अपना बोरिया बिस्तर लेकर इस घर से निकल जाओ, क्योंकि अब ये घर मेरे नाम हो गया है। मैंने सोनी चिड़िया से तुम्हारी शादी इसीलिए करवाई थी कि वे रात में घर के कागज़ पर तुमसे दस्तखत करवा सके। रात में सोनी चिड़िया ने घर के कागज़ पर तुम्हारा अंगूठा लगा लिया है, इसी वजह से अब ये घर मेरे नाम हो गया है और मैं तुम्हें इस घर से निकाल रहा हूँ।
बस फिर अब Kalu kauwa मानो चिड़े को उसके घर से बाहर निकाल देता है। घर से बाहर निकलने के बाद मानो चिड़े को अपनी गलती का एहसास हो जाता है, लेकिन अब मानो चिड़े के पास पछतावे के अलावा और कुछ भी नहीं होता।